हाई फ्रेंज गूड इबनिंग स्वागत है आपका आपको सोलूशन में देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया था कि IAS PSE Solution का मोबाइल एप बहुत ही जल्द लाउंच होने वाला है तो यह एप आज लाउंच कर दिया गया है तो यह वीडियो इसलिए बनाया जा रहा है ताकि आप लोग एप को डाउनलोड करें और अपना फिडवेक दें कि यह एप आपको कैसा लगा इस एप को इस तरीके स एक ही जगे मिलने वाला है तो इस एप में क्या-क्या फिचर्स हैं और सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ करन्ट अफैर से लेक करके जैनुरल स्टडिज, साइन्स, मैथ, रिजिनिंग सब कुछ हैं पर मिलने वाला है आपको तो बहुत ही बहतर एप बनाया गया है आ तो सबसे पहले लिंक पर जाएए क्लिक किजिए आईए SPSC सोलूशन और ये आइकन ऐसा आएगा और इसी को डाउनलोड करना है आपको ये ओपन हो रहा है ये एप ओपन होने के बाद अलग-अलग कैटेगरी आपको दिखाई देगा यहाँ पे जेनरल स्टडिज का अलग दिखाई देगा, करन्ट अफेर का अलग दिखाई देगा ये अप ओपन हो चुका है तो इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा आप यहाँ पे देख सकते हैं एक जो उपर बनाया गया है कैटेगरी बेस्ट फोर यू इसमें बनाया गया है करन्ट अफेर, जेनरल इसके बाद आपको क्वीज यहाँ पे मिलेगा, जीके का क्वीज आप यहाँ पे खुद को टेस्ट कर सकते हैं और यहाँ पे लागातार क्वीज अप्लोड किया जाएगा, अलग अलग एक्जाम से रिलेटेड जैसे अभी बियार में दारोगा का एक्जाम होने वाला है त इसके बाद ebook जो मैं launch करता हूँ अलग से आप लोगों के लिए यहाँ पे आपको मिलेगा, यह आप देख सकते हैं ebook and pdf, बहुत student यह बोलते हैं कि सर्फ pdf नहीं दे रहे हैं वीडियो का, तो वीडियो का pdf आपको इसी app में मिल जाएगा, सारा pdf यहाँ पे मिलेगा, त इसके बाद current affair का pdf अलग से आपको दिया जाएगा, math और reasoning का pdf, सब का category आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरह से बनाया गया है, इसके बाद वीडियो में जब आएगे, तो यहाँ पे gk video है, gk video आपको मिलेगा, science का video मिलेगा, current affair video मिलेगा, math और reasoning video मिलेगा, यह video बनाने कि YouTube में 3 वीडियो से ज़्यादा notification नहीं जाता है, बहुत सारे student यह बोलते हैं कि सर मुझे notification नहीं मिलता है जब आप video upload करते हैं, तो जब मैं video YouTube पे upload करूँगा, तो आपको notification अगर YouTube से नहीं मिलता है, तो इस app के माध्यम से आपको notification मिल जागा, कि एक video भी upload किया गया है, तो आप जाकर के video को देख सकते हैं, तो यह इसकी खास बाते हैं, अब देखिए उपर से मैं एक अक में क्लिक करता हूँ, अब current affair में यदि आप क्लिक करते हैं, तो देखिए current affair में कितने category बनाये गए हैं, current affair में मैंने क्लिक किया, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, daily current affair, weekly current affair, monthly current affair और state current affair यह आपको मिलेगा daily current affair यहाँ पर upload किया जाएगा weekly current affair अलग से upload किया जाएगा monthly current affair अलग से upload किया जाएगा तो current affair पर काफी ज़्यादा focus किया जाएगा हमारे app में इसके बाद state current affair पर अगर हम लोग click करते हैं तो यहाँ पर देखिए कितने category बनाया गया है अभी इतने ही इस्टेट को add किया गया है बाकी जितने स्टेट है इंडिया में सब को यहाँ पे add किया जाएगा यहाँ पर अभी बिहार करंट अफेर, जारखन करंट अफेर, उत्तर प्रतिस करंट अफेर, MP करंट अफेर, 36 गड़ करंट अफेर, राजस्थान करंट अफेर, और हर्याना करंट अफेर, इतने को add किया गया है, अभी अगर इसमें click करेंगे तो data आपको नहीं मिलेगा, क्यो इसके बाद यह करंट अफेर की बात हो गई, अब आते हैं general studies में, general studies पर यहाँ पर click करेंगे, तो आप देख सकते हैं, history का अलग बनाया हुआ है, geography अलग, economic अलग, quality अलग, science का अलग से बनाया हुआ है, अब यहाँ पर history पर हम लोग click करते हैं, तो history में भी हम लोग जानते ह हैं कि तीन भाग हमारा होता है, ancient history, medieval history और modern history, तो ancient, medieval और modern का अलग अलग जो है, वो category बना करके, सारा जो information है, वो यहाँ पर डाला जाएगा, ओके, तो बहुत ही बेहतर एप बनाया गया है यह, इसके बाद जोगरफी पर यह दी click करेंगे, तो world geography और Indian geography, यह दोनों का category quality और science पर यह दी हम लोग click करते हैं, तो science का भी अलग अलग बनाया हुआ है, physics का अलग, chemistry का अलग, biology का अलग और science and tech, इसका अलग अलग सबका category बनाया हुआ है, सब में data upload किया जाएगा, कुछ दिन में सब कुछ आ जाएगा इसमें, तो आप लोग जरूर feedback दीजेगा, कि यह app कैसा है, अगर इस app में कोई कमी आपको लगती है, तो जरूर बताएगा, category जरूर add किया जाएगा, इसके बाद अब back में चलते हैं, इसके बाद अब हो जाएगा state gk, state gk पर click करेंगे, तो अभी बिहार gk, जारखंड gk, उत्रपरतेश gk, 368 gk और MP gk, इतना इसमें और जो भी quiz होगा, आप quiz लगा, यह timer set किया हुआ है, तो अभी जो है, और test के लिए सिर्फ इसमें कुछी question डाले गए हैं, अभी यह app टेस्ट में चल रहा है, इसके बाद finishing में आपको सारा का सारा data मिल जाएगा, science quiz में जाएगे, तो ऐसे ही आपको मिलेगा, अभी कोई प मिलेगा, इसके बाद e-book के यहाँ पे है, free PDF पे आप click करेंगे, तो सारा PDF मिल जागा आपको, जैसे यहाँ पे मैंने click किया, आज ही मैंने सुबह एक वीडियो बनाया था, 7GPSC syllabus को लेकर के, तो इस syllabus का PDF यदि आपको चाहिए, तो आप यहाँ पे click करेंगे, और view पे click करें और यहाँ से PDF पढ़ना सुरू कर देंगे, आपको डाउनलोड भी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ आप PDF को पढ़ सकते हैं, तो यह देखिए, यह PDF इस तरीके से बनाया गया है, तो बहुत है, अच्छे तरीके से इस एप को design किया गया है, आप लोगों के लिए, अभी test में यह चल रहा है, बाकी जो है, आप यहाँ पे current affair का PDF भी देख सकते हैं, 24 अक्टूबर का एक upload किया गया था, तो सभी का सभी PDF आ जाएगा, daily current affair, weekly, monthly, सब आएगा यहाँ पे, ओके, तो यह आप देख सकते हैं, open हो रहा है, तो यह देखिए, PDF, daily current affair का, ओके, तो व जरूर बताईएगा, अपना feedback जरूर दीजेगा, और हाँ, जो लोग तयारी कर रहे हैं competitive exam की, ओ लोग इस app को जरूर share कर देंगे, दोस्तों के साथ, क्योंकि सभी लोगों के लिए, यह काफी ज़्यादा मेयत्वण होने वाला है, अगर आपको लगता है कि इस app में एक और यह category होना चाहिए, तो आप जरूर comment में बताईए, मैं उस category को add करूँगा, और ओडेटा भी upload जरूर करूँगा, तो बस इतना ही अपना comment जरूर दीजेए, और फटा फटी से install कर लिजे, और दोस्तों के साथ share कर लिजे, link description box में दिया हुआ है, अभी play store में नहीं भी सो हो है, सबस इतना ही, thank you so much